हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप सब वेलकम टू माई चैनल सक्से जंक्सन एक कदम सफलता की और और हम लेकर क्या आगए आपके लिए मद्धप्रदेश के किले एवं दुर्ग का पार्ट नमबर टू यानि कि इससे पहले हम एक वीडियो बना चुए है जिसमें 10 महतपूर किले और दुर्ग के बारे में हमने आपके बताया है कैसे प्रशन उससे बन सकते हैं कौन कौन से महतपूर तत्य हैं सचेतर वड़न हमने आपको उन 10 किलों का किया है आपके लिए तो देखिए आगामी पूरी जानकारी हम आपको देती हैं तो देखिए दतिया का किला सर एडविन लूटियन का फेमस किला था एडविन लूटियन वो बिटिस बास्तुकार हैं जिनोंने दिल्ली की ज़्यादतर इमारतों को डिजाइन किया तो संसत बाउन जो है उसकी डिजाइन भी सर एडव के बारे में twou तो देखी राज पूतानी और मुगल सेलियों का मिस्रिण जो है वह इसे सांदार स्वरूप देता है यहीं पर एक प्रसिद्द महर इस सतक्षी महर कió जिसका आकार स्वास्तिक के जैसा है जो सत खंड्य महर है उसका अकार में इस्तित है नौ खंडा महल यह महत्पूर्ण तत्य थे धतिया की किले से संबंदे चलते हैं किला नंबर बारा की ओर तो यह है मंडला का दुर्ग यहां दुर्ग मदब्रदेश के मंडला जिले में इस देखी कितना सुंदर यह दिखाई दे रहा है इसकी पीछिंग नदी साहने करवाई थी तो पूछा जा सकता है राज राजस्वरी किस किले में है तो मंडला के दुर्ग में इस्तित है राज राजस्वरी आई और आपको जानकारी देते हैं यहां पर बंजर नदी और नर्मदा नदी के संगम पर एक दुर्ग विद्वाने जिसे मंडला का ती वो कौन सी निदी थी? बंजर नदी और नर्मदा नदी दोनों का संगम था वहाँ पर. नर्मदा नदी से तीनों और से घिरे हुए ते था द sy Tar Para चौति और घहरी खाई बनी हुए तो यह दुर्ग जो है? तीन और से Nर्मदा नदी अंडला का दुर्ग है ये भी तीन तरफ से नर्मदा और बंजन नदियों से घिरा हुआ है चौती तरफ बड़ी सी खाई है इस तरह सबसे सुरच्छित दुर्ग माना जाता है चलते हैं तेरवे नंबर के दुर्ग की ओर तो ये है मंसौर का किला इस किले का निर्माड पुर्णा नाम भी लिख दिया है या करके देखी गेट पे नाम वाम लिखा संजय यहां से सपश्ट दिखाई दे रहा है ठीक है तो ऐसा है यहां पर मतलग कुछ महाल लोग होते हैं जाते हैं लिखने के लिए चलते हैं अरी जानकारी के और यह किला मंसौर में सिवना नदियों के किनारे इस्तित होते थे क्योंकि जलगी बहुत ज़्यादा आश्यक्ता है ठीक है उसकी परिपूर्ती के लिए जो है किलों को नदियों के किनारे बनाया जाता था इस किले के अंदर 500 वर्स पुराना तपेश्वर महादेव का मंदिर है ब्यापम में यह प्रश में मिले थे मगर इस किले में जो हैं बारा दर्वाजे हैं तो सबसे ज़्यादा दर्वाजे हैं किलों की बात करते हैं मद्देश में तो ठीक है पूछा जा सकता है किस किले में सरवाधिक दर्वाजे हैं तो आप आंसर लगाएंगे मनसौर की किले में सरवाधिक बारा दर कारी आपको देते हैं इस किले के बारे में तो देखिए हिंगलाज गड़किला भानपुर मद्ध प्रदेश के जिला मंसौर में स्थित है इसका निर्मार 11 सतापदी में मालवा परसासन करने वाले परमार राजाओं ने करवाया था मद्ध प्रदेश के मंसौर जिले के ना हुआ है इस महल में चार प्रमुक दर्वाजे हैं ठीक है तो दर्वाजों के नाम आपसे पूछे जा सकते हैं तो पाटन पोल दर्वाजा सूरज पोल दर्वाजा कट्रा पोल दर्वाजा और मंडले सुरी दर्वाजा ये चारों के चारों दर्वाजे इस किले के अंतर तो कहां पर इस्तित है तो नरवर का किलाज स्विपरी के उत्तर में नरवर नामक इस्तान पर इस्तित है देखिए इस किले का निर्मार राजा नल ने करवाया था इस किले का निर्मार आठ किलो मीटर के छित्र में हुआ जैसा कि आपको उपर छित्र में दिखाया ही गया कित आता है, इस किले 8 कوعें हैं और 9 बावडिया है नरवर के Кिले में, तो महतपूर है यह नरवर का किला, पूरी जो तत्य थे, जानकारियां थी, वो हमने आपको दे दी हैं, अगला किला है मकडाओी का किला, तो ये किला MPPSC में आया हुए था मकडाओी का किला, कहां पर रिष्टित है, सीधे सीधे प्रश्णा आया तो यह आपको दिखाई दिराया मकडाई का किला, आए पूरी जानकारी आपको हम देते हैं, इस किले का निर्माड हर्दा जिले में हुगा, इस किले का निर्माड राजा मकरंद सहा के दौरा नर्मदा नदी के किनारे कर करवाय था इस किले को पिंडारी लोगों के हमले से बचने के लिए निर्मित कराया गया था तो पहले जो है पिंडारी लोग यहां पर मद्धर देस पर आक्रमण करते थे तो उनके आक्रमण से बचने के लिए इस किले का निर्मार करवाया गया था राजा मकरंद सहा के दौर इस Qillah के अंदर 4 दney ब्हवण है राजपरिवार का निवास स्थान है बुर्जो एंवं विसाल की बावड़ियां थितना है तो पूचाई है बुछा जासकता है बुर्जो एंवं ठाच बूलए उसको छोड़ो दी जे लिय C360 सकता है ठीक है इस किले का निर्मारur 1505 जी में जाट राजा सिंग् देव दुति भीम सिंग्राणा दवरा करवाया गया था तो ज्ने करवाय था हैं, हमसे और सिंग देवती ने इसकी नीव डाली थी और भीम सींग राडा ने इसको पूरा करवाया था ? कौन सा? गोहत का किला. ठीक है तो भिंडिज लेकी गोहत तैसील में यहां पर स्थिता है गोहत का ये किला ये गुडवत्ता तैसिल नहीं है यहाँ पर गोहत तैसिल है आप मतलब करेक्शन कर लीजीगा टाइप रैटर भी कुछ भी लिख देते हैं लेखें यहाँ किला लगबग 5 किलो मिटर के छितर में फैला है बिसाल आकार के इस किले में प्रिविस के लिए 11 दरवाजे हैं जिनके नाम यहाँ के गाओं के नाम पर रखे गए हैं तो आपसे पूछा जा सकता है कौन से किले के दरवाजों के नाम गाओं के दरवाजों के नाम पर लिखे गए हैं तो गोहत के जो दरवाजे हैं उनका ना गोहत के किले के बगल से तो नदियों की जो छोटी-छोटी नदियां इन से संबंदी प्रेशन पूछ लिए जाते हैं MPPB की ये फेबरेट प्रेशन होते हैं जो आपको परेशान करते हैं अपनी विशेस निर्माड एवं वास्तु के लिए 2017 में यूनेस्ट को Asia Pacific Heritage Award मिल चुका है गोहत के किले को तो महत्रपूर है 2017 में यूनेस्ट को Asia Pacific Heritage Award मिला हुआ है गोहत के किले को चलते हैं 18 नंबर के वो तो ये है सबलगड का किला जैसा कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है सबलगड का किला आए जानकी देते हैं तो मुरैना के सबलगड सताबडी में इसे पूरा करवाया था तो 18 सताबडी में बन करके पूरा हो गया नीव डाली थी सबला गुर्जर ने कुछ समय बाद सिकंदर लोदी ने इस किले को अपने नियंतरन में ले लिया था देखिए सबलगड का जो किला है वो राजिस्थानी सैली में बनाया गया है इस किले के अंदर प्रवेस करने के तीन दरवाजे हैं और कई मंदिर भी इस किले के अंदर मौजूद हैं इसमें जगनाच जी का मंदिर प्रमुखेताब से पूछा जा सकता है जगनाच जी का मंदिर किस किले के अंदर पाया जाता है तो सवलगड के किले के अंदर है ज बांध है जहां की सुन्दरता देखती ही बनती है 19 में नंबर का किला है अटेर का किला ये देखे कितना भव है यहाँ पर अटेर का किला आईए पूरी जानकारी आपको देते हैं तो इस किले का निर्मार भदोरिया राजा बदन सिंग ने 1664 इसवी में करवाया था तो MPPB के पटवारी में प्रशनाया है कि इस किले का निर्मार किसने करवाया था तो भदोरिया राजा बदन सिंग ने अटेर के किले का निर्मार करवाया था 1664 इसवी में भदोरिया राजाओं के नाम पर ही भिंड शित्र को पहले बदवार कहा जाता था तो आपसे पूछा जा सकता है भिंड शित्र का पुराना नाम क्या है तो भिंड का पुराना नाम है बदवार ठीक है? आई और जानकारेते हैं गहरी चंबल लदी की घाटी में इस्तितिया किला भिंड जिले से 35 किलो मीटर पश्यम में इस्तित है यह हिंदू और मुगल इस्तापत कला का बेजोड नमूना है अटेर का किला चंबल लदी के किनारे देवगिरी की पहाडी पर इस्तित है इसलिए इस किले का मूल नाम देवगिरी दुर्ग है तो आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि अटे किले के अंतरगत इस्तित है यहां पर खूनी दर्वाजा तो महतपूर्ण है आप अपने दिमाग में इस जो पॉइंट है खूनी दर्वाजा वाला वो जरूर फिट कर लीजिएगा क्योंकि आगामी परिच्छे आने वाली है जो भी उनमें आपसे खूनी दर्वाजा के ब अधियुवान है ध्याओं और अपने लिए तर बीर के बिले में जानकारी किलों के खूनी आहां पर बाइंड़ कर गता देता हैं और यह आप वर्ण बता देते हैं कि किलेक से जो भी प्रेशन बनेंगे वो एक भी प्रेशन इस वीडियो से बाहर नहीं जाने वाला है दोनों वीडियो आप अच्छे से देख लीजीगा इससे पहले हम जरनों की वीडियो बना चुके हैं जलबरपात की वीडियो बो भी जाकर के आप देख लीजीगा तो कोई प्रशन जो टॉपिक हम क्लियर कराते चल रहे हैं कोई भी प्रशन इससे बाहर नहीं जाने वाला है उसके बाद हम आपको बता देते हैं इसके बाद इसकी अब्जेक्टिव क्लास लेकर के आए हुए हैं उन सारे प्रशनों को हम यहां पर सॉल्व कराएंगे रैपिट फायर वाले हैं तो त्यार रहेगा अगले वीडियो के लिए अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कर दीजी और दोस्तों को सेयर कर दीजे जिनका आप सेलेक्शन करवाना चाहते हैं आगामी जो भी परिछा आने वाली हैं उसमें और हमारे चैनल पर अगर आप प सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा तो जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार